तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu Grammar के अगले टॉपिक को पढ़ने वाले हैं, नाम है Ism. जैसा कि इसके पहले वाले वीडियो में मैं आप लोग को ऑलरेडी बता भी चुकी हूँ लफ्ज़ के कितने किस्म हैं, और फिर लफ्ज़ मौजू के, और फिर लफ्ज़ मौजू में जो कलमा आता है उसके तीन टाइप, Ism, फ़ेल और हर्फ़। तो Ism, फ़ेल और हर्फ़ इसके पहले वाले वीडियो में मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। Ism कहते हैं नाम को, फ़ेल कहते हैं काम को, और हर्फ़ क्या है, वैसे शब्द होते हैं, वैसे लफ्ज़ जो किसी दूसरे सेंटेंस में जुड़कर उस सेंटेंस का अर्थ बता देते हैं। ठीक है, तो अगर आप प्रीवियस ईयर का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठाकर देखेंगे, टेंथ और ट्वेल्थ क्लास की बात मैं कर रही हूँ, ठीक है ना, तो टेंथ या फिर ट्वेल्थ क्लास का प्रीवियस ईयर का कोई भी क्वेश्चन पेपर उठाकर देखेंगे उर्दू का, तो आपको पता चलेगा, चाहे सेकेंड सिटिंग का हो या फिर फर्स्ट सिटिंग का, अगर क्वेश्चन पेपर आप लोग उठाकर देखेंगे ना क्वेश्चन को, तो आप लोग को पता चलेगा कि ज़्यादातर urdu qawaid से जो जिस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाता है ना, वो है Ism. जी हाँ, Ism से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन, Ism मारफा, Ism नकरा, Ism sifat, Ism ज़र्फ़, ये सबसे ज़्यादा Ism से ज़्यादातर क्वेश्चन आप लोगों के एग्ज़ाम में उठाया जाता है, लगभग क्वेश्चन। तो इसीलिए ये आप लोगों के लिए इम्पॉर्टेंट है। टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के दृष्टिकोण से ये जो टॉपिक है Ism, मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, अत्यंत आवश्यक है। ठीक है ना। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Ism पढ़ने वाले हैं। Ism जैसा कि मैं आप लोग को बताई थी, किसी भी नाम को कहते हैं Ism, नाम मतलब Ism. ठीक है, जैसे कि हमारा इस चैनल का नाम है Gyapan Academy, तो नाम Gyapan Academy है ना, तो Gyapan Academy को आप लोग Ism बोलेंगे। ये इसका क्या नाम है, मार्कर है, तो मार्कर हो गया Ism. मतलब इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं जिसका कुछ ना कुछ नाम है, उसी नाम को कहते हैं हम लोग Ism. ठीक है, Ism को इंग्लिश में कहते हैं नाउन और हिंदी में कहते हैं संज्ञा। The noun is the name of person, place और थिंग। ठीक, यहाँ तक आप लोग को बता चुकी थी। ठीक, अब सुनिए, Ism को मानी के एतबार से, यानी कि मानी के लिहाज से दो भागों में बांटा गया है। पहला है ism e zaat और दूसरा है ism e sifat। आप लोग को यही पढ़ना है। Ism e zaat किसे कहते हैं, ism e sifat किसे कहते हैं, समझिए। याद रखिएगा, Ism को मानी के एतबार से दो भागों में बांटा गया है। बनावट और इस्तिक़ाक़ के लिहाज से भी मतलब Ism ki qisme होती है, वो मैं आप लोगों को बताऊंगी। सबसे पहले मानी के एतबार से, यानी कि मानी के लिहाज से जो Ism की दो किस्में हैं, ism e zaat और ism e sifat, इसको समझते हैं। Ism e zaat किसे कहते हैं? Ism e zaat वह Ism है, यानी कि वह नाम है। Ism का मतलब समझिए नाम, नाउन। ठीक है, तो ism e zaat वह Ism है, वह नाम है जो किसी वजूद और हकीकत को ज़ाहिर करे, मतलब उसका वजूद इस दुनिया में हो, वो हकीकत में दिखाई दे। जैसे कि अगर मैं बोलूँ आप लोगों से कि मार्कर, तो आप जैसे ही आप लोग मार्कर नाम सुनेंगे, वैसे आप लोग के दिमाग में इसकी कल्पना बन जाएगी कि हाँ, मार्कर नाम का कोई चीज़ इस दुनिया में है।
जो कि इस तरह दिखाई देता है। आप लोग के दिमाग में उस तरह का ड्राइंग भी बन जाएगा। मतलब कि जिसका वजूद इस दुनिया में है, अस्तित्व है, उसी नाम को कहते हैं हम लोग ism e zaat। किताब बोलूँगी तो किताब नाम का कोई चीज़ इस दुनिया में है ना, यानी कि किताब का वजूद है, अस्तित्व में है किताब, तो किताब क्या हो जाएगा, ism e zaat। मतलब जिसको हम लोग देख सकते हैं, जो हकीकत में इस दुनिया में है, जिसका वजूद है, उस नाम को, उस Ism को क्या कहते हैं, ism e zaat। तो कलम हो गया, किताब हो गया, कैमरा हो गया, घर हो गया, बोर्ड हो गया, ठीक है, इंसान हो गया, या सभी जानवर हो गए, सभी लोग क्या हो जाएंगे, जिनका इस दुनिया में अस्तित्व है, वो सभी लोग, वो सभी नाम क्या हो जाएगा, ism e zaat हो जाएगा। देखिए मैं एग्जाम्पल में लिख भी दी हूँ, कलम, किताब, दीवार, घड़ी वगैरह सब कुछ जो आप लोगों को दिखाई दे उसको कहते हैं ism e zaat। अब बात आती है ism e sifat किसे कहते हैं। ism e sifat को इंग्लिश में कहते हैं एडजेक्टिव। क्या कहते हैं, एडजेक्टिव कहते हैं, और हिंदी में कहते हैं विशेषण। यानी कि वह नाम, वह Ism जो किसी वस्तु या फिर किसी शख्स की विशेषता को बताए, उसे कहते हैं हम लोग ism e sifat। जैसे कि यहाँ पर मैं लिख भी दी हूँ, वह Ism है जो किसी की अच्छी या बुरी हालत को जाहिर करे, विशेषता बताए, क्वालिटी बताए, उसी को कहते हैं ism e sifat। जैसे कि नेक, नेक से पता है, अगर मैं बोलूँ नेक आदमी, तो आदमी कैसा है, आदमी की क्वालिटी बताई जा रही है किस लफ्ज़ के ज़रिए, तो नेक के ज़रिए। तो नेक क्या हो गया, ism e sifat, मतलब ये क्वालिटी को बता रहा है। जो लफ्ज़ क्वालिटी को बताए, अच्छी बुरी हालत को बताए, विशेषता को बताए, उसी लफ्ज़ को कहते हैं, उसी Ism को, उसी नाम को कहते हैं ism e sifat। तो नेक क्या हो गया, ये ism e sifat हो गया। तेज़, तेज़ घोड़ा, तेज़ गाड़ी, तो गाड़ी की विशेषता क्वालिटी बताया जा रहा है तेज़ नाम के इस तेज़ नाम के इस लफ्ज़ से, है ना। तो ये तेज़ जो Ism है, ये नाम है, ये क्या हो जाएगा, ism e sifat हो जाएगा। काला, गोरा, पतला, छोटा, लंबा, नाटा, ये सब क्या हो जाएगा, ism e sifat हो जाएगा, जो किसी चीज़ या फिर शख्स की विशेषता को बताए। और अक्सर जो ism e sifat होता है ना, उसको हम लोग देख नहीं सकते हैं। जैसे कि नेक, नेकी को आदमी आँख से देख सकता है, नहीं देख सकता है ना। हम भले महसूस कर सकते हैं नेक आदमी, लेकिन नेकी को नहीं देख सकते हैं, ठीक है। उसी तरह तेज़, तेज़ घोड़ा दौड़ रहा है, तेज़ को हम लोग देख थोड़ा ना सकते हैं, रफ्तार को, मतलब तेज़ को नहीं देख सकते हैं, लेकिन हाँ महसूस कर सकते हैं कि तेज़ घोड़ा दौड़ रहा है। हाँ, काला को देख सकते हैं कि काला, आ, काला टोपी है, काली भैंस है, ठीक है। तो अक्सर देखा जाता है ism e sifat को हम लोग आ, मतलब अपनी आंखों से नहीं देख सकते हैं, बल्कि महसूस कर लेते हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी लफ्ज़ हैं, कुछ ऐसे भी इसमें जिसको हम लोग देख सकते हैं, जैसे कि काला को देख सकते हैं, हरा को देख सकते हैं, पीला को देख सकते हैं, रंग को देख सकते हैं ना। तो ये सारी चीज़ है। तो ये माने के एतबार से Ism की दो किस्में हो गई, ism e zaat और ism e sifat। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही रहने देते हैं। इसके अगले वीडियो में हम लोग समझेंगे। देखिए यहाँ पर बता भी दे रही हूँ, कोई मतलब टेंशन लेने वाली बात नहीं है। Ism को Ism की बनावट या फिर इश्तिक़ाक़ के लिहाज से तीन किस्में होती हैं, पहला जामिद, दूसरा मसदर, तीसरा मुश्तक़। तो वो मैं आप लोग को अगले वीडियो में बताऊंगी कि जामिद, मसदर और मुश्तक़ किसे कहते हैं। मतलब Ism की बनावट के लिहाज से तीनों टाइप को अगले वीडियो में हम लोग समझेंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग मानी के एतबार से दो किस्म को समझ गए। आई होप आप लोग को समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में पूछ लीजिएगा। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई, अगर समझ में आया तो कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ चीज़ें समझ में आई है। और उसके साथ साथ वीडियो को फटाफट लाइक कर दे, अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, और शेयर कर दे अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास। और हाँ, यहाँ तक फटाफट ले लीजिए स्क्रीन शॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अभी तक आप लोग शेयर नहीं किए हैं अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास तो दबा कर शेयर कर दे, जितना ज़्यादा आप लोग के रिश्तेदार हैं चारों तरफ शेयर कर दे, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके, सभी का भला हो। और उसके साथ साथ अगर आप लोग इस चैनल पर नए आए हुए हैं, मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।